जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे, हर हर महादेव। तो ये देखिए, ये एक मोल की ड्रेस है जो मैंने अपनी राधा रानी के लिए मंगाई थी और इसका प्राइस जानकर आप चौंक जाएँगे कि ये साढ़े छः सौ रुपये की ड्रेस है। और ऐसी ही सेम ड्रेस मैं अपनी राधा रानी के लिए स्टिच करने वाली हूँ, क्योंकि देखिए जो हम जैसे नॉर्मल लोग होते हैं, नॉर्मल इन द सेंस के मतलब हम जैसे अफोर्ड नहीं कर पाते हैं इतने रुपए की इतनी महँगी ड्रेस, तो आप उसको क्या करते हैं कि जैसे सामान आप उनका ले आइए और उनको अपने तरीके से स्टिच किए करिए। तो क्या है ना, ड्रेस बहुत अच्छी बनती हैं और इन ड्रेसेस को बनाने में भी ऐसा नहीं होता कि बहुत ज़्यादा मतलब टाइम लगता है या बहुत ज़्यादा मतलब इनके साथ में खर्चा ज़्यादा रहता है। तो आप कोई भी सिंपल कॉटन का कपड़ा ले लीजिए और फिर आप उससे ये वाली जो ड्रेसेस आती हैं वो स्टिच कर लीजिए। अगर आपको कॉटन की नहीं करनी है तो आप जो नेट वाला फैब्रिक आता है आप उससे भी स्टिच कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे सबसे पहले मतलब मैंने इतनी बड़ी ड्रेस नहीं बनाई है क्योंकि लड्डू गोपाल की आज तक मैंने ड्रेस बनाई है तो वो मेरे ज़्यादा से ज़्यादा छः, सात और पाँच इतने नंबर तक के रहे हैं। अब मेरी जो राधा रानी है वो बड़ी है थोड़ी, तो देखिए दस से बारह नंबर तक की राधा रानी के लिए आपको जो ड्रेस स्टिच करनी है उसके लिए मैंने यहाँ पे ये चोली मैंने तैयार की है। जो सेम ड्रेस वो आई है वैसा ही मैंने उसका नाप लेकर के और यहाँ पे मैंने ड्रेस को स्टिच करने की कोशिश करी है। और सेम तो मतलब जैसे उन्होंने अलग फैब्रिक यूज़ किया है, हमने थोड़ा अलग जैसे कॉटन में फैब्रिक यूज़ किया है। तो ये देखिए ऑलमोस्ट मेरी यहाँ पे चोली जो है वो बनके तैयार हो गई है। अगर आपको इसका जैसे मेजरमेंट वगैरह और भी बहुत सारी चीज़ें जाननी होंगी और कितने नंबर की मेरी राधा रानी है तो वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी कि आप ड्रेस का साइज़ वगैरह जो है वो कैसे ले सकते हैं। अभी क्या है, जस्ट मैं आपको बता रही हूँ कि देखिए कितनी साढ़े छः सौ, सात सौ रुपये की जो ड्रेस है उसको आप बहुत ही आसानी से और बहुत ही कम दाम में अपने घर पर स्टिच कर सकते हैं आसानी से। तो ये देखिए अब हमने क्या किया, चोली बना के यहाँ पे तैयार कर ली है। ये हमने बांधने के लिए कर ली है। आप चाहें तो इसमें पीछे जो साइड वाला पार्ट है जहाँ पे हमने लेस लगाई हुई है वहाँ पे आप वेलक्रो भी लगा सकते हैं। अगर वेलक्रो नहीं लगानी है तो ये बांधने वाला भी लगा सकते हैं और इससे आसानी से बन जाएगा। अब जो हमें बनाना है, जैसे हमें नीचे वाला जो घेर होता है वो बनाना है, तो उसके लिए भी हमने क्या किया है, मैंने यहाँ पे वही सेम कॉटन का कपड़ा यूज किया है, लेकिन लेस को मैंने उल्टे तरीके से लगाया है यहाँ पे पीछे से। तो ये देखिए अगर पलटूंगी मैं इसको तो ये इस टाइप से आएगा, क्योंकि जैसे ऊपर से लेस नहीं दिखाई देगी, इसमें क्या है पीछे से मतलब ये दिखाई देगा। जब इसका पूरा घेर बन करके आएगा तो सेम जो मैं जैसे हम मोल वाली ड्रेसेस खरीदते हैं वैसा लुक आएगा इसका। तो मैंने वही सेम मोल जैसा लुक देने की इसको कोशिश की है, क्योंकि साढ़े छः सौ रुपये हमें बहुत ज़्यादा लगे कि जैसे नॉर्मल हैं जिनको मतलब सेवा करने का बहुत ज़्यादा मन करता है, तो मतलब जैसे साढ़े छः सौ की तो सिर्फ एक ही ड्रेस आई है, अगर दूसरी भी लेनी है तो फिर मतलब कैसे चलेगा। अगर ये मोल वाली ड्रेस ही अगर हम अपने हाथ से स्टिच कर सकते हैं तो क्यों ना हम हमारे मतलब राधा रानी जो है वो डबल प्रसन्न हो जाएंगे हमसे।
कि हम उनको जो है हाथ की सेवा दे रहे हैं। हाथ से मतलब ड्रेस स्टिच करके उनके लिए हम तैयार कर रहे हैं। और जो भी है, जैसे जैसे नॉर्मल सामान होता है ये आपको जो स्टेशनरी वाली जो वैसी शॉप होती है, जो क्राफ्ट वाली शॉप होती है, उन पे आसानी से आपको ये सामान जो है इजीली अवेलेबल हो जाता है। तो मैंने भी वहीं से मतलब इनको परचेज़ किया है और जो लेस वाली जो जैसे क्राफ्ट की शॉप होती है, उन्हीं से मैंने लेस वगैरह और जो इनमें पीछे डोरी वगैरह सब कुछ मैंने वहीं से परचेज़ किया है। तो देखिए अब मैं यहाँ पे जो नीचे वाला जो स्कर्ट रहता है राधा रानी का, और जैसे मतलब जैसे सेम लड्डू गोपाल का जो बनाते हैं हम घेर, वैसे ही उसी टाइप से हमें राधा रानी का बनाना है। बस जिनका जितना नंबर है उसके अकॉर्डिंग हमको इसको रखना है। तो वैसे मैं आपको दिखाती रही हूँ कि हमें कितना मतलब पट्टी कितनी चाहिए, कितना क्या चाहिए। अगर एग्जैक्ट मेजरमेंट चाहिए तो मैं और दूसरी जब ड्रेस बनाऊंगी तो उसके साथ मैं आपको शेयर भी करूंगी और आप एंड तक बने रहिए। ये ड्रेस मैं उनको पहना करके भी दिखाऊंगी और आपको ये भी दिखाऊंगी मैं कि इसको जब पैक करते हैं तो सेम बिल्कुल मोल वाली जैसी लगती है ड्रेस। तो ये देखिए हमारा जो है जो नॉर्मल बेस है वो बन के तैयार हो गया है यहाँ पे। और हमने यहाँ पे डोरी वगैरह डाल दी है। डोरी को हमने सिला नहीं है क्योंकि अगर सिल देंगे तो फिर वहाँ पे क्या है थोड़ा सा दिक्कत हो जाती है, जैसे जो उनकी कमर का साइज़ है वो थोड़ा ऊपर नीचे भी हो जाता है। तो उसके लिए हमने क्या किया है, यहाँ पे इसको हमने नॉर्मल जो है वो स्टिच करके रख लिया है। और बीच में मैंने क्या किया है, इस पे जहाँ जहाँ प्लेट डाली थी उसी प्लेट को फॉलो करते हुए मैंने उसके ऊपर भी एक और सिलाई लगा दी है। अगर आपको इसको और ज़्यादा हैवी बनाना है तो आप और भी हैवी हैवी जो लेसेस आती हैं वो मतलब आप यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर सिंपल मेरे पास जो नॉर्मल लेस थी मैंने उससे इसको स्टिच किया है और नॉर्मल इसको बनाने की कोशिश की है। हैवी ड्रेसेस भी बनाएंगे, जैसे कि मतलब दिवाली वगैरह आएगा और और भी कई त्यौहार पड़ेंगे तब मैं हैवी ड्रेसेस बनाऊंगी, वो मैं आपके साथ शेयर करूंगी। तो ये मैंने नॉर्मल ड्रेस इतनी बड़ी मैंने बनाई नहीं थी, तो मुझे बहुत ज़्यादा लग रहे थे साढ़े छः सौ रुपये, तो उसके अकॉर्डिंग मैंने सोचा कि चलो हम घर पे स्टिच करते हैं, क्योंकि मैं जो भी मेरे लड्डू गोपाल जी हैं उनके ड्रेसेस भी मैं घर पे ही स्टिच करती हूँ, चाहे उनका कुर्ता पजामा हो या फिर मतलब जैसे हम नॉर्मल ड्रेस पहनाते हैं वो हो, या नाइट सूट हो या नाइट ड्रेस हो, वो भी मैं घर पे ही स्टिच करती हूँ उनकी मोस्ट ऑफ। जब भी मैं बाहर जाती हूँ कोई ठीक लग जाती है मुझे तो मैं लेके आती हूँ। अब मैंने क्या किया, इसको थोड़ा सा और लुक देने के लिए मैंने यहाँ पे फेविबॉन्ड और जो नॉर्मल जो हमारे पास ये इस टाइप की पट्टियाँ आती हैं उनको पट्टियों को काट काट करके मैंने यहाँ पे बिल्कुल जो चौकोर वाला फोर बाई फोर का जो ऐसे रहता है ना स्क्वायर वाला, उस शेप में मैंने यहाँ पे डिजाइन काट कर और यहाँ पे देखिए ये मैंने इसको लगा दिया है, चिपका दिया है मैंने यहाँ पे। तो ऑलमोस्ट आपको समझ में आ गया होगा कि इसका लुक बहुत ही ज़्यादा प्यारा और बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग आया है। तो ये देखिए बिल्कुल मोल जैसा लुक आया। अगर मैं इसको पैक करके भी आपको दिखाऊंगी तो आप समझ जाएंगे कि ये बहुत सुंदर लग रहा था। और ये देखिए, अब मैं इसको दिखाऊंगी आपको कि पैक करने के बाद उनका सेम लुक आता है। ये थी हमारी मोल वाली और ये थी मेरे द्वारा बनाई हुई ड्रेस। तो ये देखिए सेम बिल्कुल मोल वाला लुक आ रहा है और बहुत ही आसानी से स्टिच हो गई है गाइस, बहुत बिल्कुल कोई भी दिक्कत नहीं हुई इसमें। ये देखिए कितना अमेजिंग लुक आ रहा है। चलिए पहना के दिखाते हैं। आ गई है वो घड़ी जब राधा रानी को पहनाना है मुझे। तो ये मैंने अपनी प्यारी को यहाँ पर पहना दिया है। मेरी प्यारी का नाम है नवल किशोरी। तो मेरी नवल किशोरी देखिए पहन के तैयार हो गई हैं, बहुत प्यारी लग रही थी। ये मैंने पूरा श्रृंगार कर दिया उनको। पूरा तैयार करने के बाद तो ये बिल्कुल बहुत अमेजिंग सा लुक आ रहा था। और ये देखिए बहुत सुंदर लग रही थी। और आपको अगर अच्छी लगी हो तो आप शेयर करिएगा इसको और भी लोगों के साथ में, और जो कि वो भी हाथ से स्टिच कर सकें। और कैसा लगा है मेरा ये आइडिया हाथ से स्टिच करने का, वो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और ऐसे ही मैं और बहुत सारे वीडियोस आपके लिए लेकर आती रहूँगी। और आप मुझे ऐसे ही सब्सक्राइब करिए, फॉलो करिए, लाइक करिए, लोगों में शेयर करिए। अच्छा लगा हो तो राधे राधे। मिलेंगे हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट कुछ और करामात के साथ। तो राधे राधे, हर हर महादेव।